तो जो चैप्टर Similarity हमने पढ़ना स्टार्ट किया था 1.3 एक्सरसाइज तक काम हम लोगों का फिनिश हो चुका है। राइट now हम लोग अब मूव करेंगे एक्सरसाइज नंबर 1.4 में, ठीक है। लेकिन एक्सरसाइज नंबर 1.4 तुम्हारे किस टॉपिक पे बेस्ड है, द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। तो देखो एक्सरसाइज 1 कैसी थी, आपके एरियाज के रेशियो के बारे में था। एक्सरसाइज नंबर 2 आप लोगों के थ्योरम से, लाइक बीपीटी थ्योरम, थ्री पैरेलल लाइंस वाला थ्योरम, और उसके बाद, uh, क्या कहते हैं उसको, uh, एक और था ना वहाँ पे, एंगल बाइसेक्टर थ्योरम, ठीक है। 1.3 एक्सरसाइज में हमने Similarity लगाना सीखी, कुछ सवाल दिए, मैंने अभी अभी एक एक्सरसाइज शीट भी शेयर की है, उसको तुम्हें बनाना है, ठीक है। अ, क्योंकि आप लोगों का जो बोर्ड्स के पेपर में जो आखिरी का सेक्शन होता है, जो आप लोगों के टेक्स्ट बुक वाले के पार्ट में से नहीं आता है, तो उसके लिए ये चीज़ कैसा ज़रूरी है आपके थोड़े से एक्स्ट्रा सवाल करना। बट अगर किसी को पहले ऐसा है कि नहीं मैं पहले अपनी टेक्स्ट बुक ही फिनिश कर लूँ उसके बाद वगैरह मैं करूँगा करके, तो वो भी अच्छी बात है, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है करके, ठीक है। अच्छा, तो देखो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आप लोगों की फोर्थ एक्सरसाइज जिस टॉपिक पे बेस्ड है, ठीक है, उस टॉपिक का नाम है theorem of areas of similar triangle, ठीक है। अच्छा, यानी कि ये टॉपिक का एक मिनट, हाँ बहुत ज़्यादा ही मोटी हो गई है पेंसिल। इसका नाम है आप लोगों का theorem of areas of similar triangle करके, बराबर। अच्छा देखो, अगर एक इंसान को इस पॉइंट पे यहाँ कंफ्यूजन क्रिएट होता है करके, ठीक है, वो कंफ्यूजन ये होता है कि यहाँ पर एरिया वर्ड सुनते बराबर, ठीक है। अब एरिया वर्ड वो जो सुनता है तो ऐसे केस में उसको लगता है कि अरे वाह ये तो मेरी पहली एक्सरसाइज है करके, है ना। बट बेसिकली आपकी जो पहली एक्सरसाइज थी, पहली एक्सरसाइज में I do agree करके कि एरिया वाला वर्ड वहाँ पे इन्वॉल्व था, बट वहाँ पे जो एरिया आपका इन्वॉल्व था वहाँ पे कोई भी आप दो ट्रायंगल्स लो, किसी भी दो ट्रायंगल्स में आप half into base into height लगाओ, बस हो गया एरिया, बात खत्म, है ना। बट लेकिन ये जो आपका टॉपिक है आज का, इसमें आपको एरिया वाला जो रेशो है वो आपको तभी लगाना है जब आपके क्या होंगे, ट्रायंगल सिमिलर होंगे, राइट। यानी कि पहले आपको दो ट्रायंगल्स को सिमिलर प्रूफ करना है और उसके बाद आप उन एरियाज के कंसेप्ट को अप्लाई करोगे। तो अगर आप ट्रायंगल्स को सिमिलर प्रूफ कर पाए तो 1.4 एक्सरसाइज के अकॉर्डिंग एरिया का रेशियो लेना। बट अगर मान लेते हैं कि वो दो ट्रायंगल सिमिलर प्रूफ हो ही नहीं रहे, डाटा इनसफिशिएंट है, ठीक है, तुम लोगों के हिसाब से तो हर ट्रायंगल के लिए डाटा इनसफिशिएंट होगा, बट अगर सच्ची में डाटा इनसफिशिएंट है या फिर वो ट्रायंगल सिमिलर प्रूफ नहीं हो रहे हैं या नहीं है, तो ऐसे केस में जो फर्स्ट एक्सरसाइज में अपन लगाते थे ना एरिया का ratio A one by A two equal to B one H one by B two H two, वो लगाना है। तो पहले तो क्लियर होना चाहिए कि कब फर्स्ट एक्सरसाइज वाला एरिया लगाना है और कब आपको फोर्थ एक्सरसाइज में एरिया का रेशियो लेना है। अब तो समझते हैं कि स्टेटमेंट के वाया कि देखो ये चीज़ क्या है आप लोगों के पास करके।
ठीक है, तो देखो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, the ratio of the areas of two similar triangle. आपके पास दो सिमिलर ट्राइंगल्स करके हैं, ठीक है, आप लोगों के पास आ, दो सिमिलर ट्राइंगल्स हैं और उन दो सिमिलर ट्राइंगल्स के, ठीक है, वो एरिया का रेशियो लेने को कह रहा है। तो सबसे पहले आप लोगों का वो बोल रहा है कि आपके पास ऑलरेडी सिमिलर ट्राइंगल्स हैं, सिमिलर ट्राइंगल्स आप लोगों के पास है। तो अगर तुम लोगों के पास सिमिलर ट्राइंगल्स होंगे तो ये बात आपके गिवन में लिख दी कि मान लेते हैं मेरे पास एक ट्राइंगल है ए बी सी, लेट से ये मेरे पास एक ट्राइंगल है ए बी सी, ठीक है, ये हो गया ए आप लोगों का, ये हो गया ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी, और उसके बाद यहाँ पे आ गया आप लोगों के पास ये दूसरा ट्राइंगल करके, ये टॉप पॉइंट पे पी, यहाँ पे क्यू, यहाँ पे आर करके, बराबर। तो ये दो ट्राइंगल्स आ गए आप लोगों के पास, ओके। अब ये जो दो ट्राइंगल्स आए हैं इन लोगों को बोल रहा है कि सिमिलर हैं करके, कैसे उसने सिमिलर प्रूफ किया है उस पर तो फोकस ही नहीं है, बट ये है मतलब है। तो देखो triangle A B C similar है किसके, ट्राइंगल पी क्यू आर के, ये गिवन में हो गया। अच्छा, अब वो क्या कह रहा है कि अगर दो ट्राइंगल सिमिलर होंगे और अगर आपने उन लोगों के एरियाज का क्या ले लिया, रेशियो ले लिया, यानी कि area of triangle A B C और अपॉन में area of triangle P Q R अगर आपने ले लिया, तो ये ratio B one H one या बी टू एच टू के बराबर नहीं होगा। ये रेशियो किसके बराबर होगा, उनकी करस्पॉन्डिंग साइड्स के स्क्वायर के। मतलब उस ट्राइंगल ए बी सी में उसकी साइड्स क्या हैं, किसी भी ट्राइंगल में तीन ही साइड्स होती हैं, जैसे ए बी होगा, बी सी होगा, ए सी होगा, है ना। तो ये देखो ये टॉप में दिख रहा है बी सी का स्क्वायर, जैसे नीचे वाला लिया है मैंने बी सी, तो ये आ गया बी सी का स्क्वायर अपॉन में दूसरे वाले ट्राइंगल में क्यू आर का स्क्वायर। फिर पहले वाले ट्राइंगल का अगर ए बी का स्क्वायर है तो दूसरे वाले ट्राइंगल में से फिर किसका स्क्वायर है, पी क्यू का स्क्वायर है। यानी कि साइड्स, करस्पॉन्डिंग साइड्स के स्क्वायर के रेशियो के बराबर है ये वाली चीज़। ये है तुम लोगों का आज का थ्योरम। तो पहले इस थ्योरम को क्वेश्चन में अप्लाई करने से पहले इसका प्रूफ देख लेते हैं करके कि किस तरीके से इसको प्रूफ करना है, ठीक है। जिस तरीके से आप इस थ्योरम को करस्पॉन्डिंग साइड्स के लिए प्रूफ कर रहे हो ना, इसी थ्योरम को आप करस्पॉन्डिंग हाइट्स, करस्पॉन्डिंग मीडियंस इनके लिए भी कर सकते हो। बट आपकी बुक में जो थ्योरम है उसमें सिर्फ और सिर्फ ये चीज़ साइड्स के लिए दी है। जब एक बार तुम लोगों की सारी एक्सरसाइजेस खत्म हो जाएंगी, प्रॉब्लम सेट के सारे सवाल डिस्कस हो जाएंगे, तो मैं एक बार यही थ्योरम करस्पॉन्डिंग मीडियन और करस्पॉन्डिंग हाइट के लिए भी अपलोड कर लूँगी। जिस इंसान को देखना होगा, प्रूफ करना होगा, वो कर लेना करके, ठीक है। अच्छा, अब देखो इसको प्रूफ कैसे करेंगे। अब क्वेश्चन में गिवन है कि एक ट्राइंगल दूसरे ट्राइंगल के सिमिलर है, तो ऑब्वियस है मुझे क्या करना पड़ेगा। पहले मैंने दो ट्राइंगल्स क्रिएट कर लिए, ओके I did. अब इसको प्रूफ करने के लिए मुझे कंस्ट्रक्शन की नीड है, and that construction is I have to draw a height, ठीक है। मुझे हाइट ड्रॉ करनी है दोनों ट्राइंगल्स में, क्योंकि एरिया क्या होता है, half into base into height. So मुझे हाइट लेनी तो पड़ेगी ना। सो, जैसे तुम्हें पता है कि एक ट्रायंगल में तीन वर्टेक्स हैं तो हाइट भी कितनी होंगी? तीन। बट हम लोग कौन सी हाइट लेंगे? जो हम लोगों को पसंद हो। पसंद की बात ये होती है कि जो देखने में हमको सीधी सीधी भी लग रही है तो ये मैंने एक हाइट ड्रॉप कर ली, इसको मैंने दे दिया परपेंडिकुलर ठीक है। मान लेते हैं कि ये मेरा पॉइंट कौन सा है? डी करके, ये मैंने डी पॉइंट दे दिया। वैसे ही यहाँ से मैंने पी पॉइंट से एक दूसरा परपेंडिकुलर ड्रॉप कर लिया और लेट से मैंने इसको पॉइंट दे दिया, लेट से पी क्यू आर एस, ये मैंने इसको दे दिया। तो मुझे यहाँ पे कंस्ट्रक्शन में करके वो वाली चीज़ मेंशन करनी पड़ेगी कि इस क्वेश्चन में मैंने क्या कंस्ट्रक्शन किया है, ठीक है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का कंस्ट्रक्शन क्या है करके कि मैंने ड्रॉ ए डी परपेंडिकुलर, मैंने ए डी को परपेंडिकुलर ड्रॉप किया है किसके? बी सी के, ठीक है, आपके साइड बी सी के, ठीक है। अच्छा, और इसमें क्या किया गया है, साथ ही साथ में हमने ये किया है कि ड्रॉ आप लोगों का पी एस परपेंडिकुलर टू किस चीज़ के, साइड क्यू आर के, ये हो गया आप लोगों के पास एक। तो ये मेरा कंस्ट्रक्शन डन। अच्छा, लेकिन यहाँ पे मुझे एक चीज़ मेंशन करनी पड़ेगी कि सच that perpendicular drop तो किए हैं, लेकिन सच that कि बी पॉइंट, डी पॉइंट और सी पॉइंट ये इस तरीके से कोलिनियर है, एंड साथ ही साथ में आपका क्यू पॉइंट, एस पॉइंट और आर पॉइंट ये इस तरीके से कोलिनियर है, ठीक है। मतलब उनके कोलिनियरिटी कैसे है, कौन सा पॉइंट किसके बाद आ रहा है, बी के बाद डी आ रहा है, फिर सी आ रहा है, ये बताया है। ऐसा भी तो हो सकता है बी सी और फिर डी, बराबर, ये चीज़ भी तो हो सकती थी, बट वैसा हम लोगों ने नहीं किया। अच्छा, अब इस क्वेश्चन का हम लोग देखो प्रूफ वगैरह किस तरीके से करेंगे करके, तो इसका प्रूफ देखो कुछ इस तरीके से आएगा। सबसे पहले भले ही तुम्हें कुछ आता हो या ना आता हो, एरिया का रेशो आपने देखा। अगर आपने एरिया का रेशो देखा है तो तुरंत अपने दिमाग में लेकर आ जाओ कि एरिया का जो रेशो होता है वो क्या होता है, बोलो A one by A two equal to B one H one, ठीक है, बी वन एच वन, और अपॉन में क्या होता है बताओ, बी टू एच टू। भले के भले ही तुम्हें कुछ पता हो या तुम्हें कुछ पता ना हो, इतना तो पता है ना कि एरिया का जो रेशियो होता है करके वो क्या होता है आप लोगों का, वो होता है A one by A two करके equal to B one H one by B two H two, ठीक है। तो इसको हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं करके कि एरिया ऑफ ट्रायंगल आपका ए बी सी अपॉन में क्या आ जाएगा, area of triangle P Q R, ये किसके बराबर है, इक्वल टू में बी वन एच वन, ठीक है, किसके बराबर है, बी वन एच वन। तो बी वन एच वन में मैं क्या ले लूँगी करके यहाँ पे बी वन एच वन में ये चीज़ क्या आ जाएगी, बी वन पहले वाले ट्रायंगल ए बी सी का बेस कौन है, बी सी मल्टीप्लाई बाय उसकी हाइट ए डी। नीचे में ट्रायंगल पी क्यू आर का बेस कौन है आप लोगों का, क्यू आर, और मल्टीप्लाई बाय उसकी हाइट यानी कि पी एस। ये इस तरीके से आ गया मेरे पास, बराबर। अच्छा, अभी इस चीज़ का मुझे रीज़न देना पड़ेगा, वैसे तो मैं पता है ये चीज़ क्या है, बट फिर भी अपन को रीज़न देना पड़ता है। तो इसका जो रीज़न की जो स्टेटमेंट है ना वो थोड़ी सी लंबी है, तो ये हो जाएगा ratio of areas of two triangles.
ठीक है, आपने दो ट्राइंगल्स के एरिया का क्या लिया है, रेशो लिया है करके, और ये वाला जो रेशो है ये किसके इक्वल आया है, तो ये रेशो आपके प्रोडक्ट, राइट, इस स्टेटमेंट को जो पूरी की पूरी स्टेटमेंट है ना, वो पूरी की पूरी स्टेटमेंट लिखनी पड़ेगी, is equal to the ratio of the product. किस चीज़ का प्रोडक्ट है ये, आपके बेसिस का, मतलब उन लोगों के बेसिस का और उनकी करस्पॉन्डिंग हाइट का करके, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट अच्छे से कॉपी में लिखना, और ये स्टेटमेंट मैंने लिख दिया, और अब हम लोग कैसा आगे बढ़ते हैं करके, बराबर। अच्छा, अब क्या तुम्हें, अच्छा करस्पॉन्डिंग हाइट लिखनी थी, मैंने करस्पॉन्डिंग बेस लिख दिया, तो मैं इसको करेक्ट कर लेती हूँ, ये मैंने करेक्शन कर लिया। इसकी मुझे हो सकता है आगे नीड पड़े, तो देखते हैं, जब आगे नीड पड़ेगी तो देखते बैठेंगे ये। लेकिन हमको एरिया के बारे में जितना पता था उतना तो मैंने देखो कर लिया है। अब और इसके बारे में मुझे क्या जानकारी है, तो देखो जानकारी कुछ इस तरीके से है। आप लोगों को कहा गया है क्वेश्चन में कि ट्रायंगल सिमिलर होंगे, मतलब अगर आपको ये पर्टिकुलर थ्योरम अप्लाई करना है तो ट्रायंगल आपके सिमिलर होने चाहिए, ये वो बोल रहा है ट्रायंगल आपके क्या होने चाहिए, सिमिलर होने चाहिए। तो सबसे पहला गिवन जो मुझको ये दिया है, ठीक है, सेकंड गिवन जो ये दिया है कि मेरा जो Triangle ए बी सी है वो triangle A B C similar है किसके, आपके Triangle पी क्यू आर के। ये वाली इंफॉर्मेशन का रीज़न हम लोग क्या देंगे, गिवन। अब एक बात याद रखना, अगर एक ट्रायंगल, ठीक है, अगर आप लोगों का एक ट्रायंगल सिमिलर होता है किसी दूसरे ट्रायंगल के, तो ये इम्प्लाइज किस बात को करता है, ये इम्प्लाइज इस बात को करता है करके कि वहाँ पे हम लोग सी एस एस टी या फिर सी ए एस टी लगा सकते हैं, राइट। हम लोग क्या लगा सकते हैं, सी एस एस टी लगा सकते हैं या फिर सी ए एस टी लगा सकते हैं, दोनों में से कुछ तो लगाओगे करके, बराबर। तो चलो हम लोग अब इसको लगाना शुरू करते हैं। तो Triangle ए बी सी अगर Triangle पी क्यू आर के सिमिलर है तो साइड्स का रेशो भी क्या होगा, इक्वल होगा, राइट। तो अच्छा, इसमें साइड्स के रेशो को ले लेते हैं एकदम जल्दी से। कौन सी वाली साइड का रेशो बताओ, कौन सी वाली ये साइड के साथ लिया जाएगा करके। तो ए बी का रेशो किसके साथ, पी क्यू के साथ। तो ये मैं लिख देती हूँ करके ए बी अपॉन में पी क्यू। फिर नेक्स्ट चीज आ जाएगी, डायग्राम को देखो क्या आ जाएगा, ए सी अपॉन में पी आर, ठीक है, ये आ गया आप लोगों का ए सी अपॉन में पी आर, और इक्वल टू में फिर क्या आ जाएगा यहाँ पे बी सी अपॉन में यहाँ पे आ जाएगा क्यू आर। इसका रीज़न हम लोग क्या देंगे, C S S T, corresponding sides of similar triangle, ठीक है। जैसे कॉन्ग्रुएंसी में सी एस सी टी होता था, यहाँ पे सी एस एस टी है करके। अच्छा, अब अगर साइड्स का रेशियो इक्वल है तो एंगल्स भी तो इक्वल होते हैं, यानी कि क्या मैं लिख सकती हूँ कि एंगल ए बराबर एंगल पी, एंगल बी बराबर एंगल क्यू, एंगल सी बराबर एंगल आर. तीनों इन्फॉर्मेशन लिखी जा सकती है। तो ये लिख देते हैं कि एंगल ए कॉन्ग्रुएंट होगा किसके, एंगल पी के, एंगल बी कॉन्ग्रुएंट होगा किसके, एंगल क्यू के, और एंगल सी कॉन्ग्रुएंट होगा एंगल आर के। और इस चीज़ का रीज़न है सी ए एस टी, बराबर। ये मैंने तीनों एंगल्स को लिख के रख लिया है क्योंकि हो सकता है मुझे आगे इनमें से किसी की क्या पड़ जाए, नीड पड़ जाए, ठीक है। तो जब इन लोगों की नीड पड़ेगी तब हम लोग इसको क्या कर लेंगे, यूज़ कर लेंगे करके।
अच्छा तो फिर अभी हम लोग आगे अपनी गाड़ी चलाते हैं। तो देखो आगे जब तुमने अपनी गाड़ी चलाई तो तुमने ये देखा करके कि आप लोगों के पास अब क्वेश्चन में प्रूफ करने के लिए कुछ बचा ही नहीं करके, राइट। अब आपके पास कुछ बचा ही नहीं, अब मतलब जो गिवन वगैरह था सारे गिवन का हम इस्तेमाल कर चुके हैं, अब क्या करें करके। अब ऑलमोस्ट हम लोगों के पास चीज़ें जो थी वो तो ख़त्म हो गई, सारा गिवन हम यूटिलाइज कर लिए, अब हम क्या सोचेंगे। तो देखो उसमें सोचना हम लोगों को बस इतना सा है, इतनी सिंपल सी चीज़ कि अब आपको दो ट्राइंगल्स ना सिमिलर प्रूफ करने हैं। कौन से दो ट्राइंगल सिमिलर प्रूफ करने हैं? अब आपको जो ये बीच में आपने परपेंडिकुलर ड्रॉप किए हो, इस परपेंडिकुलर को ड्रॉप करने की वजह से आपका वो जो ट्राइंगल है उसके क्या हुए हैं, दो टुकड़े हो गए है ना। तो लेट से मैंने एक टुकड़ा इस ट्राइंगल का ये वाला कंसीडर कर लिया, ये अगर मैं अगर मैं इसमें से दो टुकड़ों में से कोई एक ही टुकड़ा कंसीडर करना है, बराबर कर लेना, दोनों मत कर लेना पगले के समान। में से मैंने ये दोनों में से मैंने ये वाला टुकड़ा कंसीडर कर लिया, ये आ गया। अगर मैं ये अब अगर मैं ये वाला टुकड़ा कंसीडर कर रही हूँ, दूसरा ट्राइंगल जो दूसरा ट्राइंगल है उस दूसरे ट्राइंगल में भी मैं उसी तरफ का ही कंसीडर क्या हो जाएगी, ये चीज़ क्या हो जाएगी आप लोगों का पी एस बराबर ये वाला ट्राइंगल बराबर ये वाला ट्राइंगल मैंने कंसीडर किया। मुझको अब मुझको इन दोनों ट्राइंगल को क्या करना है सिमिलर। तुम चाहते ना, तुम चाहते ना तो ये वाला काम भी कर ये वाला ट्राइंगल, ये वाला ट्राइंगल और एक ये वाला, ठीक है, दोनों ठीक है, दोनों के या तो लेफ्ट तरफ के या तो दोनों आपके कहाँ के राइट तरफ के करके, बराबर ऐसे भी कर सकते थे, कैसे भी कर सकते थे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन ऐसा मत लेकिन ऐसा मत करना कि एक ट्राइंगल आपका और एक ट्राइंगल आपके राइट ट्राइंगल, ये वाली हरकत मत, ये वाली हरकत मत, ठीक है। तो अभी इनको सिमिलर, तो अभी इनको सिमिलर सिमिलर करते हैं करने के लिए एक करने के लिए बड़े चीख चीख कर बोल रहा है मुझे देखो, मुझे देखो, मैं कौन हूँ 90 डिग्री। तो एंगल डी और एंगल एस तो आप लोगों का आ गया बराबर, राइट। उसमें तो टेंशन लेने की कोई बातचीत नहीं है करके कि अरे हाँ ये कैसे करेंगे। अब बचता है सिर्फ एक एंगल और ढूंढ के लेकर आओ। तो तुम एक एंगल कहाँ से ढूंढ के लेकर आओगे? तो ढूंढने की बात नहीं है, आंखें चलाओ। ये देखो नीचे में हमने कुछ इन्फॉर्मेशन लिखी है, angle C equal to angle R, C A S T. तो ये वाला एंगल सी क्या इस एंगल are के इक्वल नहीं है? है, मतलब जिस चीज़ को हमने यहाँ पे लिख के रखा था ये हमारे यूज़ आ गई। इसको मैं इक्वेशन नंबर टू दे देती हूँ, इस पूरे एंगल वाली चीज़ को, और इस साइड वाली चीज़ को मैं इक्वेशन नंबर वन दे देती हूँ। हो सकता है ना कि वो भी कभी ना कभी आप लोगों के यूज़ में आ जाए करके, इस वजह से, है ना। चलो ठीक है, दे दिया हम लोगों ने उसको। अब आगे आगे ये कि हम लोगों को जिन दो ट्राइंगल को सिमिलर प्रूफ करना है, कौन है वो ट्राइंगल? एक है आप लोगों का ट्राइंगल ए डी सी और दूसरा है तुम लोगों का ट्राइंगल पी एस आर, जिसमें से एक एंगल तो देखो यही वाला है सी और आर, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इस चीज़ को लिख दिया कि angle C is congruent to angle R, और इसका रीज़न मैंने यहाँ पे लिख के दे दिया कि ये चीज़ कहाँ से आई, फ्रॉम टू आई। उसके अलावा उसमें एक और चीज़ है, वो एक चीज़ क्या है आप लोगों की, दैट एक चीज़ इज़ कि एंगल डी और एंगल एस ये एक दूसरे के क्या है करके 90 90 डिग्री पर है, है ना। तो यहाँ पे हम लोग उनका फुल नेम लिख देंगे कि आपका ट्राइंगल ए डी सी और आप लोगों का दूसरा वाला एंगल पी एस आर, ये दोनों आपस में इक्वल हैं because ये कितने डिग्री के हैं, ईच 90 डिग्री। तो इस हिसाब से जो तुम लोगों का ट्राइंगल ए डी सी है ये सिमिलर प्रूफ हो गया है किसके, triangle पी एस आर के, और कौन से वाले टेस्ट से ये सिमिलर प्रूफ हुआ है, तुम लोगों के ए ए टेस्ट ऑफ similarity से। अब एक बात बताओ, अगर ये दोनों ट्राइंगल सिमिलर है तो क्या इन सिमिलर ट्राइंगल्स में भी तुम सी एस एस टी और सी ए एस टी लगा सकते हो? ऑब्वियसली लगा सकते हैं, इसमें भी सी एस एस टी और सी ए एस टी लगा सकते हैं। तो लगाओ जरा, इसमें सी साइड्स का रेशियो ले लो, ए डी का रेशियो पी एस के साथ आ जाएगा, ठीक है, तो ए डी अपॉन में क्या आ जाएगा, पी एस, और साथ ही साथ में हाइपोटेनियस कौन है, ए सी, और उधर की हाइपोटेनियस कौन है, पी आर। तो ए सी का रेशियो किसके साथ आ गया, पी आर के साथ आ गया। अब जो बच गया, कौन बच गया आप लोगों का, ए डी हो गया, ए सी हो गया, डी सी। डी सी का रेशियो किसके साथ ले लेते हैं हम लोग, एस आर के साथ ले लेते हैं। This reason will be C S S T. अब आगे क्या करना है, बराबर, अब आगे क्या करने का है, तो देखो ये हम लोगों के काम आएगा, इसको इक्वेशन नंबर थ्री देते हैं। अब आपने इक्वेशन नंबर टू और equation number sorry equation number one और इक्वेशन नंबर थ्री को आराम से देखो, ऑब्जर्व करो। तो मैं इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर थ्री में कोई कॉमन चीज़ दिख रही है क्या? मुझे तो दिख रही है कॉमन चीज़। वो कॉमन चीज़ है आप लोगों का ए सी अपॉन में पी आर, बराबर। ये कॉमन चीज़ क्या है, ए सी अपॉन में पी आर। ये ए सी अपॉन पी आर दोनों तरफ है, राइट, ये ए सी अपॉन पी आर दोनों तरफ है। तो इससे क्या तुम ये कंक्लूजन निकाल सकते हो, ठीक है, जैसे अगर अपन ये बोलते हैं ना ए बी का फ्रेंड है, बट बी तो फ्रेंड है सी का, तो देयरफॉर ए फ्रेंड हुआ किस चीज़ का, आपके सी का करके, ऐसा बोलते हैं ना। तो अगर ए सी बाई पी आर ऊपर में भी इक्वल है और वही ए सी बाई पी आर अगर नीचे में भी इक्वल है, तो इससे हम लोगों को ये बात समझ में आ जाती है कि A B upon P Q और आपका B C upon Q R और आपका A D upon P S और साथ ही साथ में D C upon S R और साथ ही साथ में A C upon P R, ये सारे के सारे ही इक्वल रहेंगे, है ना, ये सारे के सारे ही इक्वल रहेंगे। इस तरीके का रेशो क्रिएट करके मुझको क्या मिला, मुझको ये मिला कि जो मेरे पास देखो एक इक्वेशन थी, ये वाली इक्वेशन, अरे यार मुझे इसको नंबरिंग गलत दे दी मैंने, इसको मुझको एक्चुअल में वन देना चाहिए था, ठीक है। तो एक काम करना, जब तुम लोग इसको अपनी कॉपी में करोगे ना तो इसको वन डाल देना, जो वन है उसको टू कर देना, जो टू है उसको थ्री कर देना। खुद से तो करोगे ही ना, मेरा एग्जैक्टली तो छापोगे नहीं, राइट। तो फिलहाल मैं इसको इक्वेशन नंबर लेट से आप लोगों का फाइव दे दे रही हूँ फिलहाल, क्योंकि मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। या फिर रुको एक काम करते हैं, ये जो मेरा रेशो है ना, इस रेशो को मैं यहाँ, मतलब इस स्टेप को जिसको मैंने स्टार्टिंग में सॉल्व किया है, इस स्टेप को स्टार्टिंग में सॉल्व करने के बजाय एक काम करती हूँ, इसको मैं बाद में सॉल्व कर लेती हूँ। लो ये यहाँ पर, मतलब ज़रूरी नहीं है कि अगर अपन ने एरिया वाला काम पहले किया है, इस एरिया वाले काम को तुम बाद में भी कर सकते थे करके, ठीक है, नेक्स्ट स्टेप में भी। तो मैंने पहले पूरा यहाँ तक का काम कर लिया, फिर उसके बाद मैंने ये एरिया वाला रेशो लिया, ठीक है, क्योंकि मैंने ऊपर इक्वेशन नंबर देना भूल गई थी। अच्छा अब देखो आप लोगों का A D upon P S, तुम्हें नहीं लगता कि यही A D upon P S तुम्हारे B C upon Q R, ये दोनों आपस में इक्वल हैं, दिख रहा है फ्रॉम इक्वेशन नंबर फोर।
तो क्या लगता है कि ये जो ऊपर में A D upon P S, इस A D upon P S की जगह मैं यहाँ पर B C upon Q R लिख सकती हूँ। देखो पहले से एक B C upon Q R तो था ही था, एक B C upon Q R और आ गया, तो ये फ्रॉम फोर, ठीक है, बल्कि इसी इसकी इक्वेशन नंबर की भी नीड नहीं है। तो यहाँ से ये चीज़ ऐसी नहीं प्रूफ हो गई कि area of triangle A B C upon में एरिया ऑफ आपका triangle पी क्यू आर, ये वाली चीज़ इक्वल आ गई है किसके, बी सी स्क्वायर अपॉन में क्यू आर स्क्वायर के, ठीक है। अब देखो तुम्हें प्रूफ क्या करना है, तुम्हें प्रूफ भी तो यही करना था कि दोनों area of triangle A B C upon area of triangle P Q R, ये वाली चीज़ B C square by Q R square के इक्वल इक्वल आ जाए, आपको प्रूफ भी यही करना था। बट साथ ही साथ में तो तुम्हें ये भी चीज़ें प्रूफ करनी थी करके, है ना, A B square upon P Q square, A C square upon P R square, तुम्हें ये सब चीज़ें भी तो करनी थी प्रूफ, बट वो तो अभी प्रूफ होने का है, तो वो कैसे प्रूफ करेंगे, ठीक है। तो उसको प्रूफ करना कौन सा हार्ड है करके, ठीक है, वो भी प्रूफ हो जाएगा। देखो कैसे हो जाएगा प्रूफ, आप लोगों का यही B C upon Q R किसके इक्वल है, A B upon P Q के इक्वल है, राइट, यानी कि यही B C upon Q R किसके इक्वल है, A B upon P Q के इक्वल है। तो जब यही तुम लोगों का A B upon P Q के इक्वल है, तो यहाँ पे इस B C square by P Q R square की जगह मैं ये भी तो लिख सकती हूँ ना, A B square by P Q square. ये कहाँ से उठा के लेकर आई मैं इसको, इक्वेशन नंबर फोर से, क्योंकि इक्वेशन नंबर फोर कहता है कि सारे रेशियोज आपस में क्या है, इक्वल। सिमिलरली वही इक्वेशन नंबर फोर ये भी कहता है कि ए सी का स्क्वायर और अपॉन में यहाँ पे क्या आ जाएगा आप लोगों का, बताओ, पी आर का स्क्वायर। तो इसको मैं अगेन यहाँ पे इक्वेशन दे दूंगी कि equation number five, so sorry कहाँ से, इक्वेशन नंबर फोर से। तो देयरफॉर इस चीज़ को हमने प्रूव कर दिया कि area of triangle A B C, ठीक है, अपॉन में आप लोगों का दूसरा कौन सा एरिया ऑफ ट्राइंगल करके कौन सा पी क्यू आर, ये वाली चीज़ किसके इक्वल है, ये वाली चीज़ इक्वल है B C square upon Q R square equal to A B square upon में पी क्यू स्क्वायर और अपॉन इक्वल टू में A C square by P R square, ठीक है। तो ये वाली चीज़ हो गई हेंस प्रूफ्ड। तो हमने इस थ्योरम से क्या सीखा, राइट, उसका एक बार हम लोग सारांश बना लेते हैं। क्या हमें पता तो होना चाहिए कि हम जो पढ़ रहे हैं वो आखिर हमने पढ़ा क्या है, राइट। तो देखो, जब भी आपको एरिया का रेशियो देखने को मिले, जब भी आपको बोला जाए रेशियो ऑफ एरियाज, ऐसा वर्ड अगर आपको देखने को मिल रहा है, तो रेशियो ऑफ एरियाज के लिए दो तुम लोगों की टेक्स्ट बुक की एक्सरसाइज काम करती हैं। जो पहली एक्सरसाइज काम करती है रेशियो ऑफ एरियाज में, वो होती है आप लोगों की exercise number 1.1। Exercise number 1.1 में भी हम लोगों ने एरिया वाला काम किया था। और दूसरी है आप लोगों के पास एक्सरसाइज नंबर 1.4 करके, ठीक है। तो अब एक्सरसाइज नंबर 1.4 और exercise number 1.1, exercise number 1.1 के अकॉर्डिंगली अगर आपको एरिया का रेशियो लेने को बोला जाए तो उसके लिए ट्रायंगल्स के सिमिलर होने की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। ट्रायंगल सिमिलर हो कि ट्रायंगल सिमिलर ना हो, उससे उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
ठीक है, उसको उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता, बस बात खत्म। तो ऐसे केस में वहाँ पे ट्राइंगल्स का सिमिलर होना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। Triangles are need not to be similar, triangles are need not to be similar. लेकिन ठीक है, अगर आपको एक्सरसाइज 1.4 के अकॉर्डिंग एरिया का रेशियो लेना है तो वहाँ पे आपको ट्राइंगल्स को या तो सिमिलर दिए होंगे, ठीक है, और उसके बाद नहीं तो आप लोगों को वहाँ पे उसको सिमिलर प्रूफ करके दिखाना पड़ेगा। बट 1.4 एक्सरसाइज तब तक नहीं लगाई जा सकती जब तक आप लोगों का ट्रायंगल सिमिलर ना हो। तो जब तुम आप लोगों की एक्सरसाइज 1.4 का सवाल लगाओगे तो वो चीज़ देखो कैसी हो जाएगी, वो चीज़ ऐसी हो जाएगी करके कि एरिया 1 बाय एरिया 2, ठीक है, इज इक्वल टू वाली चीज़ क्या हो जाएगी करके आप लोगों का वो हो जाएगा साइड वन स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे कोई भी ट्रायंगल की एक साइड और उसके करस्पॉन्डिंग दूसरे वाले ट्रायंगल की साइड का स्क्वायर, ये ऐसे साइड्स के स्क्वायर होते हैं यहाँ पे। और जब आप ये वाला काम लगाते हो तो यहाँ पे ये होता है कि A one by A two equal to B one H one by B two H two, मतलब बेस और हाइट का होना ज़रूरी है। एक्सरसाइज 1.4 में प्रूफ करने के लिए हाइट का होना ज़रूरी है, अदरवाइज आप उसका रेशियो साइड्स के टर्म्स में लगा सकते हो करके, ठीक है। इसके बाद हमने थ्योरम तो प्रूफ कर लिया है, बट अभी इसके बाद जो आप लोगों का नेक्स्ट करके वीडियो रहेगा उसमें कुछ इलस्ट्रेशंस रहेंगे, जिन इलस्ट्रेशंस के वाया करके मैं ये चीज़ तुम लोगों को सिखा दूंगी कि कैसे इसके सवाल अगर आए तो उनके साथ आपको डील करना है करके, ठीक है। ओके फिर।